नमस्ते दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ इस खास वीडियो में जहां हम आपको लेकर जाएंगे हिमाचल प्रदेश के प्राकृती के लपेटे में बसे चम्बा घाट के पास इस्तित करोल टिबब ट्रैक पर यह ट्रैक एक अदुती अनुभव के लिए बना है जिसमें आप प्राकृतिक सौंदर का आनंद लेने के साथ साथ आदमिक्ता के विश्राम और मन की शान्ति का भी अनुभव करेंगे दोस्तो करोल टिबब ट्रैक का आरम चम्बा गाट से होता है जो हिमाचल के आरम से भरे दरियाई इलाकों में इस्तित है यहां से आपको यात्रा करते हुए जंगलों से आगे बढ़ना होगा जहां आपको प्राकृतिक सौंदर से भरपूर घाटियां पहाडों के चारागा और दिव नदियों का द्रिश्य मिलेगा यह ट्रैक आदमिक्ता आस्था से जुड़े मंदिरों की यात्रा के लिए प्रसिद्ध है सोलान में कालका शिमला हाईवे के समुद्र तल के करीब 7000 फीट की उचाई पर करोल टिबबा दूर से ही दिखाई देता है करोल पर खड़े होकर एक तरफ हिमाले और दूसरी ओर मैदानी राजियों के दर्शन होते हैं यहां से सिमला, चायल, कसौली, अपर हिमाले की बरफ से धकी पहाडियां और धौलधर रेन भी नजर आती हैं तो चलिए अब जानते हैं कि करोल कैसे पहुचा जाए फुम सिटी के नाम से मसूर सोलन सहर करोल परवत की घोड में बसा हुआ है करोल परवत जाने के लिए सोलन के चमबा घाट से भी रास्ता जाता है सोलन सहर के आगे काल का शिमला एमेच पर डेट घराट शेतर के पास से पांडव गुफा के लिए रास्ता जाता है इसमें करीब साड़े 5 किलो मीटर की चड़ाई है वह देवदार के घने जंगलों के 20 से यह तैक करनी पड़ती है अन्य राजियों से आने वाले सोलान तक रेल गाड़ी के माध्यम से भी आ सकते हैं उसके आगे बस या फिर गाड़ी के माध्यम से भी जाया जा सकता है दोस्तो उसके बाद आप अपने ट्रेकिंग के अनुभव को शुरू कर सकते हैं दोस्तो अगर आप ट्रेवलिंग और ट्रेकिंग में रूची रखते हैं तो इस आसान ट्रेक से अपने ट्रेकिंग जरनी के शुरुवात कर सकते हैं दोस्तों अब तक मैं कई सारे ट्रेक्स पर गया हूँ, काफी ट्रेकिंग की है, पर बीच में एक वक्त खेलते हुए, मुझे काफी गहरी चोट आ गई थी मीमी, तो उस वज़े से मैं ट्रेकिंग नहीं कर पा रहा था, तो इसलिए मुझे एक आसान से ट्रेक को चैन करना था जिसमें काफी बढ़िया पाहलों का जो अनुभा होता है, जो शान्ती वहाँ जाकर मिलती है, वो भी चीये था, साथ में अपने नी की रिकवरी भी चेक करनी थी, कि नी कितना रिकवर हुआ है, तो दोस्तों इसलिए मैंने इस करोल टिबा ट्रेक को चैन किया, और दोस्तो ये एक शांदा ट्रेक रहा, हमने ये करीबन चड़ाई जो है, वो तीन-चार बजे के आसपास शुड़ू की थी, तो अल्मोस शाम हो गई थी, पर जो नजारे थे आप देख सकते हैं कि बहुत ही बहतरी नजारे थे, और तीन से चार किलोमीटर की उचाई पर चड़ते जाला था, तो एकदम शाम का वो बड़ी अनुभव और हवा भी बहुत तेथ चल रही थी, जहां बाकी दुनिया गर्मी में थी, वहां हम उस वक्त पहालों की थंडी हवाओं के मजे ले रहे थे, तो हमने कुछ समय वहां पर विश्राम भी किया, मजे भी किये, और वो के मंदिर करोली माता का वहां पर मंदिर इस्तित है, तो उसके लिए फिर हम आगे निकल पड़े, और दोस्तों मंदिर से ही सटा हुआ है पांडव गुफा, दोस्तों आज तक करोल टिबा का रहस से तो कोई नहीं जान पाया है, पर पांडव काल की ये गुफा विश्रु क के अनुसार इस गुफा को पांडवो ने बनवाया था, कहते हैं कि जब आग्यातवास के दोरान पिंजौर में लाक्षा ग्रह में पांडवो को जलाने का शडियन्त रचा गया था, तो फिर इसी गुफा से होकर वह बश निकले थे, हाला कि पिंजौर में लाक्षा ग्रह क के कोई प्रमान नहीं मिलते हैं अलाकि चंडीगडव शिमला हाइवे परिस्तित पिंजौर के पास विराट नगर था जहां पांडवोक ने आग्यात्वास व्यतीत किया था और उसी दोरान एक वर्ष का आग्यात्वास उसी गुफा वह करोल के घने जंगलों में बिताया था इस गुफा को पार करने वाले पांडव अंतिमानव थे इसी कारण वह गुफा को पांडव गुफा के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों इस गुफा के हर्याणा के पिंजौर निकलने के भी प्रमाण है गुफा से बह कर जाने वाले बान के पत्ते पिंजौर के मुहाने पर निकलते हैं इसका अंदाजा स्वता ही लगाया जा सकता है क्योंकि बान के पेड करॉल के आगे कहीं भी नहीं है करॉल गुफा के रहस को जानने के लिए पहले से ही फोज का कारे चलता रहा है लेकिन इससे परदा नहीं उठ सका बताते हैं कि 1982 में जर्मनी के कुछ फोज करताओं ने जब गुफा के अंदर रंगीन पानी डाला तो यह पिंजौर गार्डन के पानी के प्राकृतिक चश्मों से निकला जिससे एक बात तो साबित होती है कि यह गुफा पिंजौर में ही निकलती है जानकारों का मानना है कि इस गुफा के अंदर बड़ी जीन भी हो सकती है दोस्तों यह गुफा 28 से 35 किलोमेटर तक लंबी बताई जाती है और दोस्तों जब हम करोली माता मंदिर पहुचे तब शाम हो चली थी और सूरे ढलने ही वाला था तो वापस हमें ट्रैक करते हुए थोड़ा नीचे आना था ताकि हम अपने कैम को लगा सके और कुछ देर विश्राम करें साथी खाना वगरा भी बना कर खा सकें तो कि दोस्तों हम मेंली कैम्पिंग करना चाहते थे पर आते आते ही रात हो गई और ये पहली बार मेरे लिए ऐसा अनुभव था कि मैंने नाइट में ट्रेकिंग करी तो दोस्तों रात की ट्रेकिंग बहुत ही अलग होती है तो तो अच्छी बात थी कि हम टॉर्च वगरा सारी जो सामगरी और एक्क्यूपमेंट्स थे वो साथ में लेकर के चले थे उसके बाद हम थोड़ा नीचे आने के बाद अपने कैम को हमने लगाया और फिर दोस्तों थोड़ी मस्ती और थोड़ा विश्राम करने के बाद हमने वहीं पर आग जलाई और वो इतना बहतरीन नजारा था क्योंकि एक तो ठंड से हमें राहत मिल रही थी उपर से ये आग और नीचे पूरी सिटी चमबा घाठ हमें नजर आ रही थी तो वो बहुत ही बहतरीन नजारा था बहुत ही एक बहतरीन आप कह सकते हैं कि केंपिंग साइट है करोल टिबबा ट्रेक पे और दोस्तों फिर हमने वहीं पे खाना वगरा बनाया अब दोस्तों ट्रेकिंग करते वक्त आप अगर भारी वजन से बचना चाते हैं तो अक्सर खाली बोटल ले करके चलते हैं कि जील या फिर जो नदी आएंगे उनसे पानी को भर लेंगे पर दोस्तों इस ट्रेक में ऐसा कुछ आपको नजर नहीं आएगा तो जो पानी है वो करोल टिबा जो माता का मंदीर है करोली माता का जो मंदीर है वहाँ पर आपको मिलेगा तो वहाँ से आप पानी को भर लें और जहाँ पर भी आप कैंपिंग लगाते हैं वहाँ उस पानी को लेकर के जाएं तो उस पानी को आप यूज़ कर सकते हैं फर्दर खाना बनाने के लिए और बाकी चीजों के लिए कर सकते हैं के लाओ लाँ दिए शेव शाय राँ तो उसन जाएड है। झाल झाल दोस्तो रात में चंबा घाट को इस उचाई से देखना ये मन को मुह लेने वाला एक द्रिश्य था जो कि इतना सुन्दर था कि जिसको वढ़नित किया ही नहीं जा सकता और दोस्तो साथ इतनी तेज हवा चल रही थी तो हमने आग लगाई थी वहीं कैम भी इंगेज किया था साथ ही खाना वगएरा भी बनाया था तो अगर आप नेसेसरी एक्क्यूप्मेंट्स और एसेसरी लेके चले तो ये कैम्पिंग और ट्रेकिंग के लिए बहुत ही बहतर इन एक लोकेशन है तो चलिए दोस्तों आपको अर्ली मॉर्निंग व्यूज दिखाते हैं कि इस कैम्पिंग साइट से चम्बा घाट कैसी नजर आती है दोस्तों प्राता खाल का यह अनुबव इतना सुन्दर अनुबव मैंने तो अपने जीवन काल में अब तक नहीं गिया था ये बहुत सुन्दर नजर आ रहा था और चम्बा घाट भी सुबह सुबह बहुत ही फ्रेश और बहुत सुन्दर नजर आ रही थी उसके बाद दोस्तों हम कैम से थोड़ी देर के लिए बाहर आ करके बैठे और सन्राइज यू के पूरे मज़े लिए और दोस्तों मौर्निंग व्यूस को इंजॉई करने के बाद हमने अपने कैम को डिस्मेंटल किया क्योंकि जैसा कि हमारा प्लैन था कि हम सिर्फ वहाँ नाइट इस्ते करने वाले थे तो morning में कुछ बढ़िया, memories और pics को capture करने के बाद हमने अपने tank को dismantle कर दिया और सारा समान pack कर लिया दोस्तो ये एक बहुत ही आसान और शांदार track है जिस पे आप camping भी कर सकते हैं, night stay भी कर सकते हैं तो आप इस पे जरूर जाएं और अगर आप इस पे पहले गए हैं या जाना चाते हैं या फिर इस track से related कोई भी क्वेरी है, कोई doubt है, कोई सवाल है आपके मन में तो आप जरूर comment section में पूछें दोस्तो अगर आप tracking करते हैं या tracking में रुची रखते हैं, काफी travel करते हैं तो आप channel को जरूर subscribe करें क्योंकि हम सिर्फ tracking नहीं करते हैं हम जिस भी जगाप पर जाते हैं वहाँ से जुड़ी जो कहानिया होती हैं उसको भी आप तक ले करके आते हैं धन्यवाद दोस्तों इस अद्धुती यात्रा में हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे आगामी वीडियो में फिर मिलेंगे सुरक्षित रहें और अपनी प्राकृतिक साद्गी का आनंद लेंगे नमस्ट